हलो बच्चों सुभागी देवी माधिपी दाला इंटेर्मेडियर कालेज इलावाद के यूटुब चैनल में आपका स्वागत है मैं सुरी पदाप सिंग आप लोगों को सामाजी विज्ञान पढ़ाने जा रहा हूँ कच्छा साथ के इस सामाजी विज्ञान में पहला चैप्टर है इतिहास से मध्यकाल की परमुख घटनाएं मध्यकाल की परमुख घटनाएं जिसके बारे में आज हम पढ़ेंगे सबसे पहले हम जानते हैं कि इतिहास क्या होता है इतिहास मतलब हमारा आतीत जो कुछ चीजें पिछली घटनाएं जिनके बारे में हम अध्यन करते हैं वो इतिहास होता है अब इतिहास को तीन भागों में विहाजित किया गया है यानि मध्यकाल का अर्थ इतिहास प्रायर तीन भागों में व्याजित किया जाता है यानि प्राचीन काल यानि प्राचीन यूग, मद्यकाल यानि मद्य यूग तथा आधूनिक यूग यानि आधूनिक काल अता प्राचीन काल और आधूनिक काल के बीच का यूग को मद्यकाल कहते हैं मद्यकाल के आरंब और अंत के विशय में इतिहास कारों ने किसी एक निश्चित वर्स या दसक का प्रियूग नहीं किया क्योंकि किसी भी यूप का आरंब और अंत सनाय सनाय यानि धीरे धीरे होता है जब कुछ विश्ष सामाजिक और राजनितिक प्रियूअरतन होते हैं फिर भी ईशा की आठमी सदी के मद्यकाल का आरंब तदा अठहर्मी सदी को इसका आंत माना जाता है इसका कारण या है कि आठमी सदाब्दी के आसपास भारत के सामाजिक जीवन में बहुत से प्रिवर्तन हो रहे थे इन सामाजिक प्रिवर्तनों का जीवन के राजनितिक और आर्थिक पच्छों का भी प्रभाव पड़ा इस प्रकार भारत के इतिहास का एक युग आरंब हो गया एक समय आरंब हो गया कोई भी समाज अचानक नहीं बदलता उसके बदलने में समय लगता है नए विचारों से समाज के सभी व्यक्ति एक साथ प्रभावित होते हैं भारत के इतियास में भी कुछ परिवरतन आठवी सताबदी से भी पहले प्रारंब हो गए थे पर कीन्तु देश के कुछ भागों में उनका प्रभाव कुछ समय बाद ही अनभव किया गया इसलिए सामाने द्रिष्टि से देखते हैं कि नए वीचारों का वीजा रोपन आठमी सताब्धी में हुआ इस प्रकार मुगल समराज के पतन और अंग्रेज के आने के समय 28 सताब्धी में भी कुछ परिवरतन हुए इसी कारण मद्देकाल का हंट इसी सदावदी में माना जाता है आए देखते हैं कि मद्देकाल के इतिहास के जानने के सुरूत कौन कौन से हैं साधन कौन कौन से हैं कि जिसके दोरा हम मद्देकाल के इतिहास के बारे में जानकारी प्राप्त कर सके हैं प्राचीन काल की अपिक्षा हमें मद्यकाल, मद्यकाली इन भारत की अधिक जानकारी प्राप्त है, अता इसकी सम्मन्द में हमारा ज्यान भी अधिक होगा, अधिक है, मद्यकाल हमारे अधिक निकट है, अता इस काल का इतिहाज जानने के लिए अनिक साधन मिलते हैं, मद्यकाल के विशय में हमें निम्ड़की स्रोतों या निम्ड़की साधनों से जानकारी मिलती है पहला साधन है हमारे पास अभिलेख अभिलेख क्या होते हैं मद्यकाल के आरंभिक भाग अर्थाफ इसा की आटवी सताबदी से अठारवी सताबदी तक अनेक सुचनाएं हमें अभी लेखों से प्राप्त होती हैं ये लेख या तो ताम पत्रों पर लिखे गए थे या सिलाओं पर और ये सारे भारत के गाओं और मंदिरों में बहुत बड़ी संख्या में मिलते हैं अभी लेख का मतलब होता है लिखा हुगा रिकार्ड क्या आप जानते हैं कि आज परयोग में आने वाले खाज बडार्थ एवं वस इसी काल में लोग प्रियोगे बारत में बोली जाने वाली वरत्मान काल की सभी भाजाओं का विगास इसी काल में हुआ था किस काल में मद्यकाल में अब आपे हैं मद्यकालीन इतियास के जानने के दूसरा स्रोत है साहितिक साधन मद्यकाल के इतियास को जानने के लिए भीन प्रकार की साहितिक साधन भी हैं राप्त हुए हैं यह साहित आरम में तार पत्रों यारी तार के पत्रों और भोज पत्रों पर लिखा गया था और इन पुस्तकों में भी अनेक अब तक मौझूद हैं इन में से कुछ में राजाओं के जीवन और राजमांसों दोरा किये गए कारियों का विश्तार से वड़न किया गया है कुछ में प्राचीन संस्मरन यानि प्राचीन काल के यादों को संस्मरन है और कुछ में आत्म चरित्र के रूप में सासकों के जीवन का वड़न किया गया है जैसे बाबर और जहांगीर के संसमरण यानी बाबर और जहांगीर के जीवनकाल यानी उनके सासनकाल का वाडन किया गया है कुछ धार्मिक और सहित्तिक गरंथ को लगुद चितरों से सजा गया है यानि कुछ धार्मिक चीजों को भी चित्रों के माध्यम से सजा गया है तीसरा मद्यकाल के इतियास के जानने का तीसरा स्रोत है विदेशी यात्रियों द्वारा किया गया वडन इस काल में भारत की यात्रा करने वाले विदेशी यात्रियों के द्वारा भी यात्रा का वड़न मिलता है अब हम देखेंगे इस बाट में तीसरा पॉइंट है मारा मद्यकाल का बिभाजन यानि मद्यकाल को किन किन भागों में बाटा गया है इस मध्यकाल के इतियास के अध्यन को सरल बनाने के लिए इसे दो भागों में बाटा गया है पहला भाग है पूरो मध्यकाल तो मध्यकाल के विभाजन का पहला भाग है पूरो मध्यकाल 18 सदाब्दी से 13 सदाब्दी तक के काल को पूरो मद्यकाल कहते हैं इसके अंतरगрь प्रतिहार पाल और राश्टपूर राजाओं के सासन काल और उत्तर भारत के राजपूरत राज्जियों और चोल समराज का इतियास आता है मद्यकाल के विभाजन का दूसरा भाग है उत्तर मद्यकाल तेरहमी सदापदी के बाद के काल को उत्तर मद्यकाल कहते हैं जिसके अंतरगत दिल्ली के सुल्तानों बहमनी और विजय नगर के राज्यों तधा मुगल समराज का इदियास आता है उत्तर मद्यकाल में आये सामाजिक परिवर्तनों पर भारत के बाहर से आये राजवन्सों का प्रभाव देखा जा सकता है प्रमगरूप से ये सासक, तुर्क, अफगान तता मुगल थे जो भारत वर्स में आकर बस गए इस काल में विदेशियों के भारत में आने के कारण भारत का बाहरी संसार से घनिश संबन्द हो गया यानि बाहर से भी भारत का घनिश संबन्द बन गया विश्व के अन्य भागों में घटित प्रमुग घटनाओं के बारे में पढ़ेंगे इस समय पश्चिम एसिया, यूरोप, मद एसिया, चीन और दच्छिरी पुर्वी एसिया में अनेक मौत्पूर घटनाएं घटी जिनका भारत के इतियास पर भी बहुत परभाव पढ़ अरब में इसलाम धर्म का उदय होगा, जैसा कि आप पर चुके हैं कि इसा की साथवी सतावदी में अरब में एक बड़ी मौत्पूर घटना होई थी, पैगंबर मुहम्मद साहब ने एक नवीन धर्म यानि इसलाम धर्म का उपदेश दिया, सिग रही अरब जातियां एक राजितिक संगठन बन गई, उन्होंने पस्चमी एसिया के अनेक भागों जैसे जार्डन, सीरिया, इराग, तुर्की, फारस, सिंध और मिस्ड जो अफरीका का एक देश है, आदि को भी जीत लिया, पैगंबर के मृत्पू के बाद अरब जातियों पर एक के बाद एक कई खलीफा सासन करते रहे, पौले चार खलीफा हजरत मुहम्मद साब के साथ ही थे, उनके बाद उमयदों का सासन काल आया, ये दमिस्क के सासन करते थे, उमयदों के बाद अब्बासी बंस के सासकों ने बगदाद से सासन किया हारुन उल्रसीत जिनका दर्बार सारे संसार में प्रसिद्धा वो बगदाद के खलीफा थे दीरे दीरे अर्बों ने अन्य परदेश सौं विशेश रूप से उतरी अफ्रीका के छेतर जीत लिए सिग्रही वेव इस्पेन पहुँच गए और फ्रांस की ओर बढ़ने लगे किन्त उन्हें प्रांस के दच्छिड में रोक लिया गया अर्बों का उद्देश विजय प्राप्त करने के अतरिक्त अपने ब्यापार को बढ़ाना भी था सिग्रही जल्द ही अरब के लोग संसार के विभिन भागों जैसे भारत, चीन, यूरोग तता पूरब और पस्चीमी अपरीका से ब्यापार करने लगे इस ब्यापार से अरब के लोग धनवान हो गए और उन्होंने एक नई सवधा के विकास में अपने धन का उप्योग किया उन्होंने युनान फारा सीन तथा भारत की विद्याय सीखना अरंव कर दिया और अपने विद्या केंद्रों में इन विद्याओं का अधिक विकास किया इस युग में अरव सबता संसार के सबसे अधिक विक्सिक सबताओं में से हो गई थी यूरोप की सामाजिक एवं राजनेतिक इस्तिती यूरोप में अब रोमन सामराज जो पहले एक बहुत सक्षिताली सामराज था का पतन हो गया सन पांच सो इस भी के लगभग इस सामराज का पतन हो गया था इसके कारण यूरोप की बड़ी हान्य होई बहुत बड़ी नुक्सान होई लगातार युद्धों के कारण यूरोप में राजनीतिक सुरक्षा नहीं थी नियम और कानून का कोई व्यवस्था नहीं था खबी-कभी वहां के किसानों का अनाज भी लूट लिया जाता था और ब्यापार की अवनत के कारान यानि ब्यापार में नुक्सान होने की कारान यूरोप के बड़े-बड़े नगर जो सहर थे उनका भी पतन हो गया घ्यान का महत बहुत कम हो गया क्योंकि साधान व्यक्तियों को सिक्षा प्राप्त करने की सुब्धा नहीं थी ग्यान आर्जन यानि विद्या अध्यान के लिए अपने ग्यान का आर्जन करने के लिए धार्मि केंद्रों मठों और इसाई गिर्जा घरों तक ही सीमित रह गया इस समय इसाई धर्म का प्रजार हुगा जर्मनी के कुछ राजाओं ने इसाई धर्म के प्रजार का में अपना उत्सा दिखाया और दस्वी सताबदी इस्वी में जर्मनी इतली तता कुछ अन्य चत्रों को मिला कर एक समराज की अस्थापना की गई जो पवित्र रोमन समराज कहलाया इस दोरान यूरोप में हुआ दूसरा प्रमुक परिवर्तन यूरोप में जो दूसरा परिवर्तन हुआ उसे समंतवादी व्यवस्था कही गई यानि उस ब्यवस्था से समंतवादी ब्यवस्था की उत्पत्ती हुई फ्यूटलेजम सब्द यानि जो लाइटिन वाजा के फ्यूडम सबसे बना है जिसका अर्थ होता है जमीन का ये तुकड़ा जो किसी सेवा के बतले दिया गया होता है राजा जो होता है वह अधिकालियों को नगत देने के बतले जमीन देता था जमीन उन लोगों को दी जाती थी जिनको राजा प्रस्कृत करना चाहता था और उन लोगों को सामंत कहा गया किसानों को इन सामंतों की जमीन पर काम करना परता था सामंत का कर्तब राजा के लिए सेना एकत्र करना सामंत किसानों के साथ बड़ा बुरा बिवार करते थे भोमी पर किसान सर्मिक यानि परिश्रम करते थे परंत धन का वित्रण समान नहीं किया जाता था उपज का अधिक हिसा सामंत ले लेते थे राजा और सामंत विलास्पूर जीवन बतीत करने लगे और किसान गरीब हो गए धीरे धीरे यूरोप के निवासी अरब देशों में ब्यापार और धर्म के कारण रूची लेने लगे ब्यापार के कारण कुछ लोग धन्मान हो गए इसलिए यूरोप के लोग भी ब्यापार से धन्मान बनने की बात सोचने लगे और ब्यापार में रूची लेने लगे यूरोप में नए बने इसाई धर्म के परचार से चिंतित थे इसके कारण अन्यक धर्म युद्ध भी हुए इन धर्म युद्धों को कुरूसेड कहते हैं इन युद्धों में यूरोप के राजा और बीर सरदार अपनी अपनी सेनाय लेकर पुर्वी मद्ध सागरी प्रदेसों में अरब तदा तुर्कों से लड़ने जाते थे इन युद्धों से भूम प्राप्त करने में तो उन्हें सफलता नहीं मिली परंथ इससे ये लोग अरब लोगों के साथ अधिक संपर्क में आए और वे अरब यापार में भाग लेने लगे पंद्रामी और सुलामी सताबदी में यूरोप में बिद्या का विकास करने में अरब वास यूने की ज्ञान का मुत्पूर्ण युगदान है धन्यवाद